Hello guys, good afternoon to all of you. आज का हमारा टॉपिक है monthly statement of inward supply. Last video में हम लोग रिटर्न्स के बारे में डिस्कस कर रहे थे, जहां पर हमने सबसे पहले आउटवर्ड सप्लाई की जो रिटर्न थी उसके बारे में डिस्कस किया कि जो चीज़ें आप बाहर सप्लाई करते हो, किसी को बेचते हो, उनकी डिटेल्स आपको टेंथ ऑफ नेक्स्ट मंथ, जिस मंथ में आपने सप्लाई की है उसके नेक्स्ट मंथ की टेंथ तक आपको वो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करनी होती है। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं GSTR-2 से, जो कि आपकी Inward supply यानी जो सामान आपने परचेज़ किया है उससे रिलेटेड है। आपको क्या, जो जो सामान आप खरीदते हो बिजनेस के पर्पज़ से, उन सब की डिटेल्स भी डिपार्टमेंट को देनी होती है, क्योंकि देखो आपको आईटीसी भी लेना है बाद में, वो परचेजेस के ऊपर मिलेगा, तो आपकी वो परचेज आपने क्या क्या की थी वो डिटेल्स आपको दे दिखानी पड़ेंगी। तो उन चीज़ों से रिलेटेड होती है आपकी GSTR-2, जो कि आपको नेक्स्ट मंथ की फिफ्टीन तक फिल करनी होती है। इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। जैसे अभी हमने बात की, ये क्या होगी, जितने भी आपने परचेजेस की हैं उनके रिगार्डिंग फिल की जाने वाली एक रिटर्न है। जब भी आपकी ये रिटर्न भरी जाएगी, जब भी आप अपने Inward supply की डिटेल्स को डिपार्टमेंट को दोगे, तब कुछ Provisions अप्लाई होंगे, यानी कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। जैसे कि आपकी आउटवर्ड सप्लाई से रिलेटेड कुछ Provisions थे, ठीक उसी तरीके से Inward supply से रिलेटेड भी हमारे कुछ Provisions हैं। फर्स्ट प्रोविज़न है हमारा person liable to furnish details of inward supply, यानी कौन कौन से पर्सन हैं आपके जिनको क्या करनी पड़ती है, ये G S, GSTR-2 जो है फाइल करनी पड़ती है। तो देखो ये प्रोविज़न सेम है आपका आउटवर्ड सप्लाई की तरह कि कोई भी रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन को क्या करना होता है, जिसे आउटवर्ड सप्लाई की रिटर्न फिल करनी होती है उसे Inward supply की भी रिटर्न फिल करनी होती है। यानी जो आपका कंपोजिशन स्कीम के अंदर टैक्स पे कर रहा है सेक्शन 10 के अंदर, जो आपका नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन है वो, जो टीडीएस को काटता है सेक्शन 51 के अंदर, या फिर जो टीसीएस को कलेक्ट करता है सेक्शन 52 के अंदर, उनको छोड़कर बाकी सभी रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन को आपकी ये रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। यानी इन चारों के एक्सेप्ट बाकी सभी को ये रिटर्न फाइल करनी होती है। सेकेंड प्रोविज़न है आपका time limit for furnishing details, यानी कितना टाइम होता है किसी पर्सन के पास Inward supply की डिटेल्स देने का, ये रिटर्न भरने का टाइम लिमिट क्या है। तो देखो जो ये रिटर्न है उसकी ड्यू डेट होती है फिफ्टींथ ऑफ नेक्स्ट मंथ।
जो आपकी रिटर्न होती है टेंथ के बाद भरी जाती है, आफ्टर टेंथ एंड बिफोर और अप टू फिफ्टीन, दस से पंद्रह तारीख के बीच में ये रिटर्न को फाइल करना होता है। इसके साथ साथ जो ये टाइम लिमिट है, अगर कमिश्नर चाहे तो रीज़न को राइटिंग में रिकॉर्ड करके इस टाइम लिमिट को एक्सटेंड भी कर सकता है। और इसके एक और चीज़ है कि अगर क्या है स्टेट टैक्स या यूनियन टेरिटरी टैक्स के अंदर आपको एक्सटेंशन मिल जाती है टाइम की, तो मान लिया जाएगा कि आपको सी जी एस टी एक्ट के अंदर भी वो एक्सटेंशन मिल गई है। थर्ड प्रोविज़न है हमारा details of inclusion in inward supply, यानी जो ये रिटर्न होगी आपकी Inward supply की, इसमें कौन-कौन सी डिटेल जो है दी जाएंगी, डिपार्टमेंट को सबमिट की जाएंगी। तो अब Inward supply की डिटेल्स है तो वो सारी चीज़ें जो ये बताएंगी आपने सामान परचेज़ किया है और उस पर टैक्स पे किया है वो सारी बनेंगी। यानी चाहे आपने इंटर स्टेट परचेज़ की हो, चाहे आपने इंट्रा स्टेट की हो, दोनों ही चीज़ें जो आपने इनवॉइस रिसीव किए होंगे, सप्लायर ने इनवॉइस बनाए होंगे, बेचे होगा तो, और आपने वो इनवॉइस की कॉपी रिसीव की होगी, तो जो भी आपने इनवॉइस रिसीव किए होंगे, चाहे इंट्रा स्टेट सप्लाई रिसीव की हो आपने, चाहे इंटर स्टेट की हो, चाहे इंटर चाहे इंट्रा, दोनों में ही किए होंगे, और वो जो परचेज आपने की है वो चाहे एक रजिस्टर्ड पर्सन से की हो चाहे अनरजिस्टर्ड से की हो, यानी चाहे आपने टैक्स नॉर्मली पे किया हो चाहे रिवर्स चार्ज के अंदर किया हो, वो आपकी यहाँ पर इंक्लूड होंगी। सेकेंडली, जो भी आप सामान बाहर से इंपोर्ट करोगे, चाहे वो इंपोर्ट गुड्स का हो चाहे वो सर्विसेज का हो, तो उसके ऊपर भी GST लगता है। आपने इंपोर्ट इंडिया में किया है तो उसका कंजप्शन इंडिया में होगा, इसलिए तो वो भी आपको डिटेल्स देनी पड़ेंगी। इसके साथ साथ इन पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आपको जो भी डेबिट या credit note मिले होंगे, यानी आपकी हमने बात की थी credit note और debit note का यूज़ किया जाता है सप्लाई की वैल्यू को इंक्रीज़ या डिक्रीज़ करने के लिए, टैक्स को इंक्रीज़ डिक्रीज़ करने के लिए, तो इस पर्टिकुलर सप्लाई से रिलेटेड आपको कोई debit note credit note मिला है तो वो भी इंक्लूड किया जाएगा। यानी जो भी आपने इनवॉइस रिसीव किए हैं, जो भी आपने डेबिट credit note रिसीव किए हैं, या जो भी आपने गुड सर्विस रिसीव की है, इंपोर्ट की है, उनकी सारी डिटेल्स आपको देनी होंगी। और इन सब में ध्यान रखना, अगर आपने रिवर्स चार्ज बेसिस पर टैक्स दिया है वो भी इंक्लूड है। आईजीएसटी किसी के रिगार्डिंग दिया है कि आपने कोई सामान बाहर से मंगवाया था उस पर आईजीएसटी दिया था, कोई भी चीज़ इंपोर्ट की थी वो भी इंक्लूड है। और उस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन से रिलेटेड जो भी आपको credit note debit note मिले थे, चाहे वो इंपोर्ट से रिलेटेड ही क्यों ना हो, वो भी यहाँ पर इंक्लूडेड है। ये सारे डिटेल्स आपको देनी पड़ती है डिपार्टमेंट को। नेक्स्ट प्रोविज़न है आपका procedure for furnishing details, कि आपका प्रोसीजर क्या होता है, किस प्रोसीजर से आप क्या करते हो, ये सारी डिटेल्स डिपार्टमेंट को प्रोवाइड करवाते हो। तो ये जो है एक थ्री स्टेप प्रोसेस है, जिसमें स्टेप वन है आपका validate, verify, verify, validate, modify और delete the details of outward supply, section 38 subsection 1। यानी देखो आपके सप्लायर ने आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स दी होगी और वो डिटेल्स उसने, हमने पहले बात की थी, वो आपको इन्फॉर्मेशन भेज देता है, जो भी वो डिपार्टमेंट को डिटेल्स देगा वो रेसिपिएंट को भी सेंड करेगा। अब जो आपको रेसिपिएंट को जो वो डिटेल्स मिली हैं सप्लायर से, वो उन्हें वेरीफाई करेगा, चेक करेगा कि जो उसके अकॉर्डिंग सप्लाई की डिटेल्स होनी चाहिए थी ये वो है या नहीं। अगर उसे लगेगा कि उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करने की ज़रूरत है, कुछ हटाने की ज़रूरत है, तो वो क्या करेगा, उसमें वो मॉडिफिकेशन कर देगा। देन सेकेंड स्टेप है furnishing details of inward supply, यानी इसके बाद वो क्या करेगा, जो एडिटिंग डिलीटिंग करने के बाद जो उसकी Inward supply की डिटेल्स बनी है उनको क्या कर देगा, furnish कर देगा अपनी रिटर्न में, यानी उनको सबमिट करवा देगा। And thirdly communicate to the supplier about modification, यानी आपने जो भी मॉडिफिकेशन उसमें की है, रेसिपिएंट ने जो भी मॉडिफिकेशन चेंजेस किए होंगे, जो भी ऐड डिलीट किया होगा, फिर उसके बाद वो उसकी क्या करेगा, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन उस सप्लायर को भेज देगा कि उसने ये ये चीज़ मॉडिफाई की है। आपको याद होगा हमने कहा भी था कि रेसिपिएंट मॉडिफिकेशन करके सप्लायर को भेजता है, फिर सप्लायर उन्हें दोबारा चेक करता है कि अगर वो एक्सेप्ट कर लेगा तो अपनी आउटवर्ड सप्लाई की में चेंज करेगा, अदरवाइज वो रिजेक्ट भी कर सकता है। बट एक बार जो आपके रिसिपिएंट का काम होगा चेक करना, फिर ठीक करने के बाद उसे furnish कर देना और फिर उसकी कम्युनिकेशन अपने सप्लायर को भेज देना। नेक्स्ट स्टेप है आपका, नेक्स्ट स्टेप नहीं, नेक्स्ट प्रोविज़न है आपका in case of error और omission in details, कि अगर जो आपने Inward supply की डिटेल्स दी हैं उसमें कुछ गलती रह जाती है या कुछ करना लिखना आप भूल जाते हो तो क्या करना है। तो देखो जब भी कोई मिस्टेक आप करते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, रेक्टिफाई करना पड़ेगा उस error को, या फिर उस omission को, यानी जो आपसे लिखना आप भूल गए हो या जो गलत लिख दिया है उसकी इन्फॉर्मेशन आपको डिपार्टमेंट को देनी पड़ेगी। जब भी आप जिस मंथ में आपको पता चला है कि आपने क्या किया है, error कर दी है, उस मंथ में आप उसकी इन्फॉर्मेशन क्या करोगे, डिपार्टमेंट को दोगे। और अगर क्या है आपने जो टैक्स पे किया था वो कम पे किया था जबकि आपका ज़्यादा बनता था, तो जितनी भी आपने शॉर्ट पेमेंट की थी आप उसको विद इंटरेस्ट डिपार्टमेंट को पे करोगे। Secondly, no rectification of error or omission. जैसे आपका आउटवर्ड सप्लाई के केस में था कि अगर क्या है जब आप नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की सितंबर की return फाइल करोगे या फिर अपनी एनुअल return फाइल करोगे, दोनों में से जो भी टाइम पहले है वो लास्ट डेट मान ली जाएगी error को रेक्टिफाई करने की या omission को ठीक करने की। उसके बाद आप उस error को रेक्टिफाई नहीं कर पाओगे। यानी कि अगर क्या है आपका जो इनवॉइस है से रिलेटेड है नवंबर 2020 से, तो सेशन कौन सा है अप्रैल 2020 से मार्च 2021, यानी इस फाइनेंशियल ईयर के ख़त्म होने के बाद जो सितंबर आएगा, यानी सितंबर 2021 की return फाइल करोगे जब आप, नॉर्मली उसकी डेट अक्टूबर 20 होती है, या फिर एनुअल return फाइल करोगे। एनुअल return फाइल करने की लास्ट डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 बनी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की थर्टी फर्स्ट, बट ज़रूरी नहीं है कि आप लास्ट डेट को फाइल करो, हो सकता है आप सितंबर से भी पहले फाइल कर दो, से अगस्त में कर दो, तो जो भी डेट पहले होगी वो लास्ट डेट मान ली जाएगी error को ठीक करने की। उसके बाद कोई भी पर्सन error को ठीक नहीं कर सकता। यानी आपका inward supply की return क्या हुई, एक ऐसी return जो क्या करेगी, जो भी आपने परचेजेस की है उनकी डिटेल्स देगी। इसको हर पर्सन को फाइल करना पड़ेगा एक्सेप्ट इन चार पर्सन को छोड़कर। जो इसको टाइम लिमिट होती है इसको furnish करने की वो 10 से 15 तारीख के बीच में होती है नेक्स्ट मंथ की। इसमें जो भी चीज़ें आपने परचेज करते हुए मिली हैं आपको, यानी invoice, debit note, credit note, जो भी आपने इंपोर्ट किया है उसके डॉक्यूमेंट, वो सारे सबमिट करवाने होते हैं, उन सबकी डिटेल्स देनी होती है। प्रोसीजर क्या होता है कि पहले आप सारी इन्फॉर्मेशन जो सप्लायर से रिसीव हुई होगी उसमें मॉडिफिकेशन चेंजेस करोगे वैलिडेट करके, फिर उसको furnish करोगे डिपार्टमेंट को और उसकी कम्युनिकेशन दे दोगे अपने सप्लायर को। और अगर उसमें गलती हो जाती है तो उसी मंथ में उसको रेक्टिफाई करोगे जब आपको पता चलता है। लेकिन जब आप सितंबर की नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर की सितंबर की return या फिर एनुअल return फाइल कर देते हो, दोनों में से जो भी डेट पहले है उसके बाद आप अपनी error को ठीक नहीं कर सकते। ये थी हमारी inward supply की return. अब है हमारी थर्ड return, monthly return.
GSTR-3 monthly return for a normal tax payer, जिसकी लास्ट डेट होती है twentieth of next month. Twentieth इसकी लास्ट डेट या जिसे हम ड्यू डेट कहते हैं वो होती है। तो देखो Monthly return क्या है, ये जो भी एक नॉर्मल टैक्स पेयर होगा उसे क्या करनी थी, 10 तारीख तक अपनी आउटवर्ड सप्लाई की रिटर्न देनी थी, फिर 15 तक, 10 से 15 के बीच में उसे Inward supply की रिटर्न देनी थी। और जो आपकी ये Monthly return है ये क्या है, कंसोलिडेटेड रिटर्न है इन दोनों रिटर्न्स की, यानी उसमें आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स भी होती हैं, Inward supply की डिटेल्स भी होती हैं और बाकी जो भी फर्दर इन्फॉर्मेशन रिक्वायर्ड है जिसकी अभी हम डिस्कशन करेंगे वो सारी इन्फॉर्मेशन भी उसमें इंक्लूड होती है, जिसे हमें नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तक फाइल करना होता है। इसकी थोड़ी सी डिटेल में बात करते हैं। तो देखो Monthly return यानी कंसोलिडेटेड रिटर्न जिसमें सारे डिटेल्स इंक्लूड होंगी, जिसको हम section 39 सबसेक्शन 1 के अंदर फिल करते हैं और इसको GSTR-3 के अंदर फिल किया जाता है। इसको बेटर वे में अंडरस्टैंड करने के लिए हम इससे रिलेटेड Provisions को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट प्रोविज़न है आपका person liable for filing, कि किन पर्सन को क्या करनी पड़ती है, Monthly return फाइल करनी पड़ती है। तो देखो वो हर पर्सन जो क्या करता है, आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स को फिल करता है, उसी को Inward supply की डिटेल्स देनी होती है, और जो आपके आउटवर्ड और Inward supply की डिटेल्स को देता है उसी को क्या करना होता है, Monthly return भी फाइल करनी होती है। तो हर, हर पर्सन को, को एक्सेप्ट जो सेक्शन 10 यानी composition स्कीम के अंदर है, जो नॉन रेसिडेंट टैक्सेबल पर्सन है, जो टीडीएस कलेक्ट करता है अंडर सेक्शन 51 और जो टीसीएस कलेक्ट करता है सेक्शन 52 के अंदर, उनको छोड़कर बाकी हर पर्सन को क्या करना पड़ता है, इस रिटर्न को फाइल करना पड़ता है। सेकेंडली, फॉर्म और मैनर की किस तरीके से ये फिल की जाती है। तो देखो आपकी जितनी भी रिटर्न है वो इलेक्ट्रॉनिकली फिल होती हैं, यानी जो आपकी GSTR-3 है ये भी कैसे फिल की जाएगी, इलेक्ट्रॉनिकली फिल की जाएगी पोर्टल पर, और इसका जो नंबर होता है वो होता है आपका GSTR-3, यानी इलेक्ट्रॉनिकली फाइल होगी under GSTR-3। And third बात आती है कि जो आपकी ये मंथली डिटेल्स हैं ये इसकी टाइम लिमिट क्या होती है। तो जो इसकी टाइम लिमिट होती है वो होती है हमारी twentieth of next financial next month, twentieth of next month, यानी जिस मंथ की आप रिटर्न भर रहे हो उससे नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तक आपको ये कंसोलिडेटेड रिटर्न फाइल करनी पड़ती है।
कमिश्नर चाहे तो इस टाइम को एक्सटेंड कर सकता है वैलिड रीज़न के साथ। एंड लास्ट है आपका डिटेल्स कि क्या-क्या इन्फॉर्मेशन जो है आपकी इस monthly return में लिखी जाती है, डिटेल्स ऑफ monthly return. तो देखो जैसा कि अभी हमने बात की थी कि जो आपकी ये monthly return है ये एक कंसोलिडेटेड रिटर्न है जिसमें क्या-क्या आएगा, आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल आएंगी, आउटवर्ड सप्लाई की जो आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स होती हैं वो ऑटो पॉपुलेटेड हो जाती हैं फ्रॉम GSTR-1, यानी आपको इनको दोबारा भरने की ज़रूरत नहीं होती, पोर्टल अपने आप ही क्या कर लेगा, GSTR-1 में आपने जो डिटेल्स दी होंगी आउटवर्ड सप्लाई की उनको इस रिटर्न में उठा लेगा। सेकेंडली इनवर्ड सप्लाई की डिटेल्स आपको देनी होती है इसमें, क्योंकि ये कंसोलिडेटेड रिटर्न है, तो इनवर्ड सप्लाई की डिटेल्स भी आपको अलग से देने की ज़रूरत नहीं है, वो भी ऑटो पॉपुलेटेड हो जाती हैं किससे, फ्रॉम GSTR-2 से। इसके साथ साथ कौन सी डिटेल्स जाएंगी, आपने कितना टैक्स पे करना है या कितना पे कर दिया है वो भी बताना है, और कितना आईटीसी लिया है वो भी बताना है। तो यानी इसमें ये डिटेल्स जाएगी कि आपके ने कितना आईटीसी अवेल किया है इस बार, कितना आपका टैक्स पेबल था यानी टोटल आपको कितना टैक्स देना था, और आपने कितना टैक्स एक्चुअल में पे किया है using both cash and ITC. यानी हमने इन्फॉर्मेशन दी कि हमने इस बार कितना आईटीसी क्लेम किया है, इसके साथ साथ हमें टोटल टैक्स कितना देना था, उसमें से कितना हमने आईटीसी को यूज़ करके पे कर दिया है, कितना कैश करके पे कर दिया है, और टोटल कितना पे हम कर चुके हैं और कितना अभी हमारा पे करना पेंडिंग है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हमें इस monthly return के अंदर देनी होती है। तो monthly return आपके कंसोलिडेटेड रिटर्न है जिसमें आउटवर्ड सप्लाई का डाटा उठाया, इनवर्ड सप्लाई का डाटा उठाया, उसके बाद उसके बेस पे हमारा टोटल कितना टैक्स बना वो दिखाया, कितना आईटीसी बना वो दिखाया, कितना टैक्स पे कर दिया है, वो सारी इन्फॉर्मेशन डिपार्टमेंट को हमने बता दी। और इसको हमें नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तक फिल करना होता है अंडर GSTR-3, और वो भी इलेक्ट्रॉनिकली। यही थी आपकी monthly return. इसके बाद फोर्थ रिटर्न है हमारी, आज की लास्ट रिटर्न डिस्कस कर रहे हैं हम ये, बाकी फर्दर रिटर्न्स हम नेक्स्ट वीडियोस में डिस्कस करेंगे। लास्ट रिटर्न है आज की हमारी quarterly returns under composition levy scheme. देखो जो आपके कंपोजिशन स्कीम होल्डर होते हैं उन्हें ये monthly return हमने अभी बात की पे करने की ज़रूरत नहीं होती। सेक्शन टेन वाले इस रिटर्न को फाइल, इनवर्ड आउटवर्ड वाले को, कंबाइन वाले को फाइल नहीं करते। उनके लिए जो प्रोसीजर्स होते हैं वो सिंप्लीफाइड होते हैं, उन्हें इतने रूल्स रेगुलेशन जो Provisions है फॉलो नहीं करने होते। तो वो क्या करते हैं, monthly return ना भर के quarterly return भरते हैं, यानी तीन महीने की रिटर्न एक साथ भरते हैं। तो जो भी कंपोजिशन स्कीम होल्डर होगा वो अपनी रिटर्न को फाइल करेगा अंडर GSTR-4, और उसके पास जो टाइम पीरियड होता है वो होता है eighteenth of next month after quarter end, यानी जब भी वो क्वार्टर ख़त्म होगा, तीन मंथ का पीरियड ख़त्म होगा, उस ख़त्म होने के बाद जो नेक्स्ट मंथ होगा उसकी अट्ठारह तारीख तक, यानी मान लो आपका क्वार्टर चल रहा है अप्रैल से स्टार्ट हुआ तो अप्रैल मई जून, जून चलेगा, उसके बाद जुलाई जो महीना आएगा उसकी एटीन तक आपको ये रिटर्न फाइल करनी पड़ेगी। यानी आप पूरी क्वार्टर की डिटेल्स एक साथ देते हो। जो भी कंपोजिशन स्कीम होल्डर है वो भी एटीन तक नेक्स्ट क्वार्टर के, तो उसे बोला जाता है कंपोजिशन लिवाई स्कीम के अंदर फाइल करने वाले रिटर्न GSTR-4। इसकी डिटेल में बात कर लेते हैं। देखो जो आपकी कंपोजिशन स्कीम लिवाई है, कंपोजिशन स्कीम लिवाई है उसके अंदर जो GSTR-4 भरी जाती है उसके Provisions क्या-क्या हैं। फर्स्ट है पर्सन लायबल टू फाइल, यानी कौन-कौन पर्सन होते हैं जो लायबल होते हैं कि वो इस रिटर्न को फाइल करें। तो जैसा अभी हमने बात की थी कि वो हर पर्सन जो क्या करता है कंपोजिशन स्कीम के अंदर टैक्स पे करता है, सेक्शन टेन के अंदर टैक्स पे करता है, उसे क्या करनी होती है, ये रिटर्न फाइल करनी होती है। सेकंड है form and manner of filing की किस फॉर्म में और किस तरीके से ये रिटर्न फिल की जाती है। तो देखो ये रिटर्न जो है GSTR-4 में, GSTR-4 form में फिल की जाती है और इसे इलेक्ट्रॉनिक मोड में फाइल किया जाता है। थर्डली डिटेल्स क्या-क्या होती हैं आपकी इस रिटर्न्स में, डिटेल्स ऑफ quarterly return. तो देखो जो आपकी एक quarterly return होती है उसमें क्या करना है, एक पूरे क्वार्टर की कंपोजिशन स्कीम होल्डर की सारी डिटेल्स देनी है, यानी क्या-क्या दोगे, जितनी भी उसने आउटवर्ड सप्लाई की होंगी, यानी कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट, जितनी भी उसने टोटल जितना भी आउटवर्ड सप्लाई की है उन तीन महीने में उनकी कंसोलिडेटेड डिटेल्स दोगे, इकट्ठी डिटेल्स दोगे आउटवर्ड सप्लाई की। इसके साथ साथ जो भी उसने इनवॉइस रिसीव किए हैं, यानी जो भी उसने क्या किया है, चाहे इंट्रा स्टेट चाहे इंटर स्टेट जो भी सप्लाई रिसीव की है, जो भी उसकी Inward सप्लाई थी, चाहे वो इंट्रा स्टेट हो चाहे वो इंटर स्टेट हो, उनकी डिटेल्स देगा। थर्डली जो जो सामान उसने इंपोर्ट किया होगा, चाहे वो गुड्स हों चाहे वो सर्विसेज हों, उनकी डिटेल्स देगा। और जो भी उसने credit note या debit note इशू किए होंगे या फिर उसे रिसीव हुए होंगे, यानी credit note चाहे या फिर debit note चाहे उसने इशू किए हों, यानी वो एज सप्लायर सप्लाई से रिलेटेड हो, चाहे उसकी Inward supply से रिलेटेड हो, यानी उसने रिसीव किए हों, उन सब की डिटेल्स वो देगा। यानी जो भी उसने ख़रीदा बेचा, जो भी उसने इनवॉइस इशू किए, रिसीव किए, जो भी इंपोर्ट किया, उन सब की डिटेल्स वो इस रिटर्न में देगा। एंड लास्ट है ड्यू डेट, यानी किस डेट तक जो है ये रिटर्न फाइल करनी होती है। तो जैसा अभी हमने बात की थी कि जिस पर्टिकुलर क्वार्टर की आप रिटर्न फाइल कर रहे हो, उस क्वार्टर के ख़त्म होने के बाद जो नेक्स्ट मंथ होगा उसकी एटीन्थ तक ये रिटर्न फाइल करनी होती है। यानी क्वार्टर एंड के बाद एटीन्थ ऑफ नेक्स्ट मंथ आपकी लास्ट डेट होती है इस रिटर्न को फाइल करने की। तो ये थी आपकी कंपोजिशन स्कीम के अंदर फाइल की जाने वाली GSTR-4, जिसको कंपोजिशन स्कीम होल्डर फिल करता है इलेक्ट्रॉनिकली इन GSTR-4 में सारे डिटेल्स देगा अपनी सप्लाई से रिलेटेड, चाहे उसने वो सप्लाई खुद की हो, यानी आउटवर्ड सप्लाई हो चाहे Inward supply हो, और एटीन तक वो इस डिटेल को देगा। जो बाकी के रिटर्न्स हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। नाम डिस्कस कर लेते हैं सिर्फ फिफ्थ का। शुरुआत करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में return by registered non resident taxable person से, यानी जो एक एनआरटीपी पर्सन है, जो आपका नॉन रजिस्टर रजिस्टर्ड टैक्सेबल पर्सन है, वो कौन सी रिटर्न फाइल करता है, GSTR-5 को फिल करता है। जो हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में यहीं से करेंगे। इनकी डेट होती है जिस टाइम वो बिज़नेस बंद कर रहा है, अगर तो बिज़नेस बंद करने के सात दिन के अंदर अंदर, या फिर जिस टाइम के लिए वो फिल कर रहा है उस मंथ से नेक्स्ट मंथ की ट्वेंटी तक। डिटेल में हम जब डिस्कस करेंगे इसकी तभी बात करेंगे। एक बार वीडियो ख़त्म करने से पहले एक चीज़ और जो रह गई हमारी, कि जो आपकी कंपोजिशन स्कीम वाली रिटर्न है वो आती है under section thirty nine sub section two के अंदर। आज के लिए इतना ही। आई होप वीडियो वीडियो आपको समझ में आई होगी, टॉपिक क्लियर हुआ होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.